Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, मैं आपको अपने पिछले वीडियो में विप्रो का मैं वीडियो अपलोड किया था 28 अगस्त, एंड उससे पहले विप्रो में मैं एनालिसिस दिया था 10 अगस्त, उससे पहले 21 जुलाई। 21 जुलाई से मैं अपडेट देते हुए आ रहा हूँ कि नो ब्रेकआउट सपोर्ट। उसके बाद मैं 10 जुलाई को भी वही वीडियो अपलोड किया, नो ब्रेकआउट सपोर्ट। एंड मैं विप्रो का 28 अगस्त को भी वही वीडियो अपलोड किया, नो ब्रेकआउट सपोर्ट। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर ब्रेकआउट सपोर्ट नहीं है, डायरेक्ट हम लोग टारगेट पे बैठेंगे। तो हमारे दोस्तों टारगेट क्या थे? हमारे टारगेट थे 440, ठीक है, एंड 435 का ट्रेलिंग था। अभी 440 तो टारगेट नहीं लगा, 437.65 गया, उसके बाद 435 का लग गया ट्रेलिंग। हम लोग निकल गए विप्रो से एग्जिट कर कर। अभी विप्रो में फिर से फ्रेश बाइंग बन रही है दोस्तों, अभी ब-, बन रही है। तो वो बनने से पहले मैं आपको आरएसआई समझाना चाहता हूँ, ठीक है। आरएसआई अभी थोड़ी देर पहले, थोड़े दिन पहले ओवरबॉट था, अभी आरएसआई 60 के पास आ रहा है। मैं आपको बस सजेस्ट करूंगा कि 10 से 15 दिन वेट करो, विप्रो को अभी तो वॉच लिस्ट लगा लो, वेट करो। वेट कर कर अगर ये आरएसआई 60 ब्रेक कर रहा है एंड 60 ब्रेक करते हुए याद रखो लेवल ब्रेक कर रहा है ये वाला, एंड मैं ट्रेडेड वैल्यू भी देके जाऊंगा, ट्रेडेड वैल्यू, इसका प्राइस भी बता दूंगा, प्राइस 419। अभी फ्रेश बाइंग मत करो, मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। 419 अगर आरएसआई 60 ब्रेक होते हुए ये लेवल ब्रेक कर रहा है ऊपर वाले 419, तो दोस्तों आपको फिर से 380 में या 375 में आपको फिर से विप्रो मिलेगा। अगर ऐसा नहीं, ये ऊपर जाते जाते लेवल ब्रेक कर रहा है ये 434 एंड ऊपर कैंडल ओपन, ऊपर कैंडल क्लोज कर रहा है, वो भी ग्रीन, रेड नहीं, रेड नहीं, रेड ब्रेकडाउन इंडिकेशन है। ग्रीन अगर इस तरीके से क्लोज कर रहा है तो समझो, लिख के ले लो, मैं ही खुद लिख के दे दूंगा आपको कि ये 443 का 442 का लेवल ब्रेक करते हुए ये लेवल खींच के जाएगा 475 तक। अगर इन बिटवीन करेक्शन करना है तो 454 तक मैं विप्रो का देख रहा हूँ। अगर 434 का लेवल ब्रेक कर दिया अगले हफ्ते, अगर नहीं तो विप्रो को नीचे आना है सपोर्ट लेना है, भागना है, या सपोर्ट ब्रेक करके फिर भागना है। तो विप्रो में लेवल बनेंगे तो यही बनेंगे, इसके अलावा विप्रो में लेवल कुछ अलग नहीं बनेंगे दोस्तों। तो यही था मेरा अपडेट विप्रो लिमिटेड पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.